दोस्तों, अगर आप भी वीरेंद्र Sehwag को एक महान खिलाड़ी मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, जोहान्सबर्ग के मैदान पर खेले जा रहे दूसरे टेस्ट मुकाबले में हमें काफी कुछ देखने को मिल रहा है। आपको बता दें, कल शार्दुल ठाकुर की गेंद पर ऋषभ पंत ने साउथ अफ्रीका के बल्लेबाज वांडर डुसेन का एक कैच पकड़ा था, जिस पर काफी विवाद हुआ। वहीं इसको लेकर आज पहले सत्र में जल्दी जल्दी विकेट गिरने के बाद ऋषभ पंत जब मुश्किल समय में बल्लेबाजी करने आए, तब साउथ अफ्रीका के खिलाड़ियों ने उन पर काफी छींटाकशी की, जिसका असर उनके खेल में साफ देखने को मिला और वो साउथ अफ्रीका के सर्वश्रेष्ठ गेंदबाज कगिसो रबाडा को कवर ड्राइव के ऊपर से छक्का लगाने के चक्कर में विकेट के पीछे कैच देकर चले गए, जिस पर भारत के पूर्व विस्फोटक महान बल्लेबाज वीरेंद्र Sehwag ने अपना एक गुस्से से भरा बयान दिया है। तो चलिए दोस्तों, हम आपको बताते हैं क्या कहा वीरेंद्र Sehwag ने, लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है, ऋषभ पंत और केएल राहुल में से शानदार विकेटकीपर बल्लेबाज कौन है? अपनी राय हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। दोस्तों, साउथ अफ्रीका के खिलाफ खेला जा रहा दूसरा टेस्ट मुकाबला बेहद ही रोमांचक मोड़ पर पहुंच चुका है। एक तरफ जहां सुबह ऐसा लग रहा था कि भारतीय टीम इस मुकाबले को आसानी से अपने नाम कर लेगी, तो वहीं साउथ अफ्रीकी गेंदबाजों ने जबरदस्त गेंदबाजी करते हुए अपनी टीम की भी वापसी करा दी है और अभी तक ये मुकाबला बराबरी पर खड़ा है, जहां से दोनों ही टीम इस मुकाबले को अपने नाम कर सकती हैं। लेकिन वहीं बीच मैदान पर जब ऋषभ पंत बल्लेबाजी करने आए तो काफी कुछ घटा। वहीं कल जब ऋषभ पंत ने वांडर डुसेन का एक कैच पकड़ा तब उसको लेकर काफी विवाद खड़ा हुआ। आपको बता दें कि जब ऋषभ पंत ने उनका कैच लिया उससे पहले ही गेंद जमीन को लग गई थी और जब तक रिव्यू में ये साफ हो पाता तब तक बल्लेबाज बाउंड्री क्रॉस कर चुके थे, जिसके बाद अंपायर ने उन्हें वापस नहीं बुलाया और इसी पर साउथ अफ्रीका के पूर्व दिग्गज ऋषभ पंत पर काफी भड़कते हुए नजर आए। लेकिन इसमें ऋषभ पंत की कोई गलती नजर नहीं आ रही थी और इसी मुद्दे को उठाते हुए आज सुबह जब ऋषभ पंत मैदान में बल्लेबाजी करने के लिए आए तब साउथ अफ्रीकी खिलाड़ियों ने उनके ऊपर काफी छींटाकशी करी, जिस पर उत्तेजित होकर ऋषभ पंत ने साउथ अफ्रीका के बेहतरीन गेंदबाज कगिसो रबाडा की गेंद पर कवर के ऊपर से छक्का लगाने के चक्कर में विकेट के पीछे कैच थमाकर पवेलियन चले गए, जिस पर भारतीय टीम के पूर्व महान खिलाड़ी वीरेंद्र Sehwag ने अपनी नाराजगी जाहिर करते हुए एक बयान दिया है। जी हां दोस्तों, उन्होंने अपने बयान में कहा है कि जिस तरीके से ऋषभ पंत आउट होकर पवेलियन चले गए हैं ये बेहद ही निराशाजनक है और उन्हें मैदान पर थोड़ी समझदारी दिखानी चाहिए, क्योंकि उनसे पहले उनकी टीम आती है और अगर साउथ अफ्रीका खिलाड़ी उन्हें कुछ बोल रहे हैं तो उन्हें अनसुना करके अपनी बैटिंग पर उनको फोकस करना चाहिए था, लेकिन उन्होंने ऐसा न करके एक बेहद नासमझी भरा कार्य किया है और मुझे उनसे ऐसी उम्मीद नहीं थी कि वो एक शानदार खिलाड़ी हैं, लेकिन उनको अपनी इन गलतियों से जल्दी सबक लेना होगा, नहीं तो वो जल्दी ही भारतीय टीम से बाहर हो सकते हैं। दोस्तों, वीरेंद्र Sehwag का ऐसा बयान ये दर्शाता है कि वो ऋषभ पंत से काफी नाराज हैं और उनसे उन्हें काफी उम्मीद थी कि वो इस मुश्किल समय में बेहतरीन बल्लेबाजी करके दिखाएंगे। और वहीं वीरेंद्र Sehwag का ऐसा गुस्सा जायज भी है, क्योंकि ऋषभ पंत मैदान पर थोड़ा और धैर्य दिखा सकते थे, जिससे टीम इंडिया मुश्किलों से निकल सकती थी। तो दोस्तों, आप सभी को क्या लगता है, साउथ अफ्रीका के खिलाफ खेले जा रहे टेस्ट सीरीज में ऋषभ पंत अपने फॉर्म में वापसी करते हुए आगे बेहतरीन प्रदर्शन कर पाएंगे या नहीं? अपनी राय हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए और ऐसे ही शानदार खबरों के लिए सब्सक्राइब करिए हमारे यूट्यूब चैनल को।